हेलो अलेकम फ्रेंड वर आप सब्सक्राइब एक बार फ्रेल से स्वागत अन्वेडिक चैनल पर और फ्रेंड आज किस वीडियो में बात करेंगे सामसिंग के हम सामसिंग किसी भी डिवाइस में UX9 थीम किस तरीके से पर्मिनेंटली अप्लाय करकर रख सकते हैं मैंने आपर काफी टाइम पहले तीम के ओपर वीडियो बनाए तीजा आपर मैंने एक तीम बता रहे हैं कि UX9 थीम है जो की काफी सारे यूजर्स को काफी पसंदाया तो चाहरते कि वो अपनी डिवाइस में इस्टॉल करना है इस्टॉल कर रहे थे यहां पर यही ट्रिक मैंने अपने JSX में अप्लाय कर रहे हैं और मैं जो आपको डेमो दूंगा वह सामसिंग एक लेक्सी A7 2018 में दूंगा विकोज यह एंडूइड पाई बीट पर रन कर रहे है और मैं दिखाना चाहता हूं कि यह एंडूइड पाई बीट पर फेक्ली व 2018 ने वह एंडूइड पाई बीटा प्रोग्रामी में रन कर रहा है तो यहां पर सबसे पहले आपको करना क्या है एक लिंक निचे डिस्क्रिप्शन वहां से जागर करके आपको जो है यह यह तीम को डाउलोड करना है और अगर आपको डाउलोड करना नहीं आता तो मैं एक UX9 version 2 अब इस version 2 में क्या मतलब improvement करें तो मुझे पता नहीं बाट फिर विए latest है तो फिर मैं इसको पर बना रहा हूँ एक्चली विडियो बनाना का मकसद यह को कि पहले काफे सारी यूजर ने चीच कमेंट करी थी के भाई यह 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 यहां पर आप देख सकते हैं जो तीम में यह completely install हो चुका है अब यहां पर एक प्रॉब्लम और आती है काफ सारी यूजर्स को के मारी उनका थीम शो नहीं होता है थीम इस्टोर पर तो आपको क्या करना है मतलब कुछ कर तो थीम शो होगा पर शोने लगेगा अब यहां पर आप देख सकते हैं UX9 यह आपको अपनी डिवाइस पर अप्लाइ करना है ट्राइल वरिजिन ट्राइक नाव सो पहले मैं थीम को अप्लाइ कर लेता हूं और उसके बाद मैं बताता हूं का आप कूंसी और कैसे क्या ट्रीक यूज करना है अप्लाइ करके रखने के लिए ओके सो फ्रेंज यहां पर अप्लाइ हो चुका है यहां पर इसके आइकन तोट सब्सक्राइब कर रहा है और यहां पर इसका जो नोटिफिकेशन पैनल है वो भी आप देख सेती जो नेटवर्क का आइकन या फिर ले आउट है वो गजोज रहे हैं तो यहां पर इसको एक प्रमेनेटली अप्लाइगे से करकर एंपर ड्याओ को अपको मालूम होगाए कैसे ने करते हैं को Acho यहां पर एक रौनिंग सर्विस का ओप्शन मिल जाएम और यहां पर आपको देखना है कि आपकी मिस्टोर यहां Samsung theme जैसी क्या पर आप देख सकते हैं इसको आपको stop करना है open करने के बाद में यहाँ पर आपको stop का option मिल जाएगा यहाँ से आपको stop करना है और stop करने के बाद में जो आपका trial version background में run कर रहा है वो stop हो जाएगा और आप इसको जो पर्मिनेटली यूज कर सकते हैं जब तक आप चाहें आपको show cast process में भी जा करके जो इसको stop करना है और उसके बाद में इसको permanently यूज कर सकते हैं जब तक आप चाहें बट एक चीज़ का धियान रखें कि जब भी आप अपनी device को restart करेंगे तो फिर आपको यही steps दोबारा follow करने होंगा दरवाइस जो थी में वह automatic जो है आपकर default theme apply हो जाएगा तो यह तो था samsung के android pie में samsung का UX 9 theme बट कुछ इसी तरीक से जो हमें j6 में भी apply करना होता है android pie और android oreo में नहीं android nugget में भी आपको यही ट्रीक यूज करनी होगी और यह कह सकता है official trick है जिससे हम किसी भी पेट theme को यूज कर सकते हैं यहां पर android oreo android nugget users में आपको इस टाइप कर जो है देखने को मिलें यहां पर आप देख सकते हैं स्टेटस बार इसका जो notification panel है कुछ इस तरीके का मैं देखने को मिलेगा ना कि सैमसिंग आपको यह पसंद आएगी और वीडियो को लाइक की जाए और अगर आप चैनल पर नहे है तो सब्सक्राइब कर बगर कर मिलता है और आप से किसे अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो में सब्सक्राइब नेक्स वीडियो